Hello everyone, welcome back to science think. आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि फोर डिजिट का मल्टीप्लिकेशन आप किस तरीके से कर सकते हैं। ये एक ट्रिक है जो सभी क्वेश्चंस के ऊपर आपकी अप्लाई हो जाती है। अगर आप फोर डिजिट के नंबर को फोर डिजिट के नंबर के साथ में ही मल्टीप्लाई करते हैं तब। मैंने इसके अलावा भी दो वीडियोस और बना रखी हैं। जो पहली वीडियो है उसमें मैंने टू डिजिट्स का मल्टीप्लिकेशन बताया है और जो दूसरी वीडियो है उसके अंदर मैंने थ्री डिजिट्स का मल्टीप्लिकेशन बताया हुआ है। तो आप चाहें तो उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। उनका लिंक ऊपर आई बटन या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं, वहां पर आपको मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। आइए हम स्टार्ट करते हैं फोर डिजिट की मल्टीप्लिकेशन ट्रिक के साथ में। ये वीडियो मैंने बनाई है क्योंकि काफी लोगों ने मेरे को रिक्वेस्ट किया था कि फोर डिजिट का मल्टीप्लिकेशन ट्रिक भी हमको बता दीजिए। सो, आज मैं आपके लिए ये ट्रिक लेकर आ गई हूँ। देखिए फोर डिजिट का मल्टीप्लिकेशन हम किस तरीके से करते हैं। यहाँ पर जो है आप देख पा रहे होंगे मैंने ये बॉक्सेस बना रखे हैं। तो यहाँ पर ये फर्स्ट नंबर है, सेकंड नंबर है, थर्ड नंबर है, फोर्थ नंबर है। सिमिलरली ये फर्स्ट नंबर है, सेकंड नंबर, थर्ड नंबर और फोर्थ नंबर, मतलब ये आपकी डिजिट्स हैं। तो ये एक नंबर है जिसमें ये चार डिजिट हैं, ये एक नंबर है जिसमें चार डिजिट हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम लिखते हैं जब हमें मल्टीप्लिकेशन करना होता है, चाहे हम नॉर्मल तरीके से करें चाहे हम ट्रिक अप्लाई करें, तो ऐसे हम लिखते हैं इनको। तो ये पहला नंबर है, ये दूसरा नंबर है, सब में चार चार डिजिट ये ब्लैंक छोड़े हुए हैं मैंने, क्योंकि यहाँ पर मैं सिर्फ आपको एक बेसिक स्ट्रक्चर बता रही हूँ कि करना किस तरीके से है, कौन कौन से इसमें आपको स्टेप्स अप्लाई करने होते हैं। जब हम क्वेश्चन लेंगे तो यहाँ पर आपको हम नंबर के साथ में करके दिखा देंगे। तो यहाँ पर अभी हम देख लेते हैं कि स्टेप्स क्या क्या हैं इसके अंदर। तो देखिए सबसे पहला जो स्टेप आता है, ये मैंने लिखे हुए हैं one two three four five six seven steps हैं। फर्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, हम राइट हैंड साइड से स्टार्ट करते हैं, मतलब सबसे सीधे हाथ पे जो भी नंबर आएगा हम उससे स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सीधे हाथ पे ये दो नंबर है राइट हैंड साइड में, तो हम क्या करते हैं सबसे पहले इन दोनों नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, ठीक है, इन दोनों का, राइट वाले दोनों का। नाउ सेकेंड स्टेप में हम क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन तो आपको आता होगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हम इस तरीके से करते हैं, इधर वाले का इसमें, इधर वाले का इसमें, बिल्कुल सेम सेकेंड स्टेप में अप्लाई करना है। देखिए हम इसके अंदर मूव कैसे कर रहे हैं, राइट से लेफ्ट की तरफ, ठीक है, राइट से हम जाएंगे लेफ्ट की तरफ, तो कर दीजिए इस तरह मल्टीप्लाई। ये हो गया क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इस वाले डिजिट का इस वाले में और इस वाले डिजिट का इस वाले में, जो आएगा उसको हम जोड़ लेंगे। अब तीसरे स्टेप में आप देखिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर भी आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ही करना है, लेकिन क्या करना है अब, अब आपको करना है इन दोनों का और इन दोनों का। जो बीच में बचे हुए हैं ये नंबर, इन दोनों को हम इस तरीके से कर देंगे। ठीक है, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। ये सीधा मल्टीप्लाई है, ये क्रॉस मल्टीप्लाई है, ये भी क्रॉस मल्टीप्लाई है, लेकिन इन वाले डिजिट्स के बीच में और बीच वाले नंबर्स का भी हम इस तरीके से मल्टीप्लाई कर लेंगे और उन्हें भी हम जोड़ लेंगे। देखिए फोर्थ स्टेप के अंदर हम क्या करते हैं, फोर्थ स्टेप के अंदर आपको बहुत ध्यान से देखना है। फोर्थ स्टेप में भी हमें क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना है, लेकिन अब कोने वाले नंबर्स का, मतलब इन दोनों का, इन दोनों का करेंगे। ठीक है, एक और मल्टीप्लीकेशन इसके अंदर हो सकता है, दो मल्टीप्लीकेशन हो सकते हैं स्टेप के अंदर, एक ही कोने वालों का और एक ही बीच वालों का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। तो हमें इनका भी क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना है, तो इसका इसमें कर दीजिए और इसका इसमें कर दीजिए। ठीक है, बहुत आसान थे यहाँ तक तो स्टेप। अभी देखिए फिफ्थ स्टेप में आपको क्या करना है, अब यहाँ से जब सारे मल्टीप्लीकेशन आपने कर दिए ना इस तरीके से फोर्थ स्टेप में, फिर उल्टा चलना शुरू हो जाओ। फिर उल्टा चलना है आपको, जैसे हमने वन टू थ्री किया था, अब यहाँ से क्या करना है, थ्री टू वन। अब क्या करना है आपको, अब यहाँ पर आपको कर देना है मल्टीप्लीकेशन सबसे लेफ्ट वाले नंबर्स का, मतलब इसका इसमें, इसका इसमें और ये बीच वालों का। ठीक है, बिल्कुल थर्ड स्टेप का उल्टा करना है, लेकिन अब लेफ्ट वाली साइड में करना है। अब देखिए यहाँ पर ये जो सिक्स वाला है, सिक्स स्टेप में आपको क्या करना है, ये सेकेंड स्टेप का ही उल्टा हो जाएगा। तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर देते हैं, ये इधर के दो कोने वाले नंबर्स का, और लास्ट स्टेप क्या हो जाएगा, सबसे लेफ्ट वाले का मल्टीप्लाई। देखा आपके जो है राइट साइड से हम चलना स्टार्ट हुए, राइट को किया, इधर वालों को किया, फिर यहाँ तक किया, सबको किया मल्टीप्लाई, फिर इधर वालों को किया, सबसे लेफ्ट वालों को, फिर सबसे लेफ्ट वालों को। तो राइट से हम लेफ्ट की तरफ चलते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से आपको डिजिट्स को भी लिखना होता है सॉल्व करते हुए, राइट टू लेफ्ट। अब हम एक क्वेश्चन के साथ में इसको करके देख लेते हैं कैसे आप बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ये देखिए हम इन चार जो है ये चार डिजिट वाले नंबर्स का मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पे ये है two one five four one two three zero, इस तरीके से मैंने डिजिट्स लिखे हुए हैं। तो इनका आप मल्टीप्लीकेशन कैसे कर सकते हैं, सिंपल आपके पास में यहाँ पर आंसर आ जाएगा। अगर आप वैसे मल्टीप्लीकेशन कर देते हैं तो भी आप इसको कर सकते हैं, अदरवाइज अगर आप ये ट्रिक अप्लाई करना चाहते हैं तो आप ये ट्रिक भी अप्लाई कर सकते हैं। अभी हम इसको सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं। ट्रिक में इसलिए टाइम लगता है यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर मैं आपको उसमें एक्सप्लेन कर रही हूँ, पूरा बता रही हूँ, उसके बाद में एक एक स्टेप में मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। लेकिन अगर आप ट्रिक आपकी तभी यूजफुल होती है, देखिए जब आप इनको बार बार यूज करते हैं तो आपको इनको प्रैक्टिस करना होता है। जितना ज्यादा आप इनको प्रैक्टिस करेंगे आपको ऐसे लिखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी और बार बार इनको जो कैलकुलेशन करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। आधी कैलकुलेशन आप अपने दिमाग के अंदर ही कर सकते हैं।
तो आपको इस तरीके से लिखने की जरूरत नहीं पड़ती है, तब आपकी ये ट्रिक्स जो है यूजफुल रहती हैं, तब आप इनका अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर हम ये नहीं कहते हैं कि आप यहाँ पर लिख लिख कर इसमें टाइम वेस्ट करिए, नहीं, आप इसको मास्टर कर लीजिए ट्रिक को, आपको इजीली हो जाएगा क्वेश्चन सॉल्व। ठीक है, तो आप ऐसे ट्रिक अप्लाई कर सकते हैं, ना कि हर एक चीज को आप लिख लिख कर। जितना ज्यादा आप इनका यूज करेंगे उतना ज्यादा आपको इनकी आदत हो जाएगी, आपको तुरंत पता लगेगा कि यहाँ पर कौन कौन से Digits आने वाले हैं और आपकी कैलकुलेशन ऑटोमेटिकली फास्ट हो जाती है ट्रिक्स को अप्लाई करने से। चलिए हम स्टार्ट कर देते हैं। सबसे फर्स्ट जो मैंने आपको स्टेप बताया था वो था इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन। ठीक है, तो इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो इंटू फोर करोगे तो कितना आएगा, जीरो। मैंने अभी बताया था जो भी आप करते जाओगे राइट टू लेफ्ट लिखेंगे, क्योंकि जो हम स्टेप्स में अप्लाई करते हैं ये ऑपरेशंस वो कैसे कर रहे हैं, राइट टू लेफ्ट की तरफ। तो आ गया जीरो। नाउ सेकंड स्टेप के ऊपर फटाफट से मूव कर जाओ। सेकंड स्टेप क्या है, इसको इसमें मल्टीप्लाई करो, इसको इसमें मल्टीप्लाई करो। तो जीरो इंटू फाइव जीरो होता है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है। तो जोड़ दो इन दोनों को। मैंने किया क्या था कि इनको इसमें इसको इसमें मल्टीप्लीकेशन करने के बाद जोड़ लेंगे। तो बारह में जीरो जोड़ोगे तो कितना आएगा, बारह। तो बारह जो है ये दो डिजिट का नंबर है, इसमें से दो हम यहाँ पर लिखेंगे और एक आपका चले जाएगा ऊपर कैरी में। ठीक, इसको हम हटा देते हैं, ये तो हो गया हमारा। अब बढ़िए फटाफट से तीसरे स्टेप के ऊपर। तीसरा स्टेप मैंने क्या बताया था, अभी तो इन चारों का हो गया क्रॉस मल्टीप्लाई, अब किसका करेंगे, इन छह डिजिटों को लेके। तो इसको कर दो इस कोने वाले में, इस वाले को कर दो इस कोने वाले में, और ये जो बीच में बचे हैं इनका आपस में कर दो, सबको कर दो फटाफट से मल्टीप्लाई। तो वन इंटू जीरो जीरो, फोर टू ज़ा एट और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। ठीक है, मल्टीप्लाई करते ही सबको जोड़ लो, कितना हो जाएगा टोटल। तो ये आपका हो गया है आठ नौ पंद्रह, तो यानी कि चौबीस। तो चौबीस जो आया है इसका हम चार यहाँ पे लिखेंगे, दो फटाफट से आप ले जाओ ऊपर। अब कर दो इसके बाद में कौन सा स्टेप अप्लाई, फोर्थ स्टेप। जो स्टेप नंबर फोर है उसमें हमने कैसे किया था यहां पर भी आप देख सकते हैं और साथ साथ आप खुद भी करके देख सकते हैं। इस कोने वाले का इस कोने वाले में, इस कोने वाले का इस कोने वाले में। अब ये बीच के चार डिजिट बचे हैं, इनका भी आपस में कर दो। ठीक है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई ये बेसिक बिल्कुल। वन इंटू जीरो, वन फोर फोर, थ्री वन ज़ा थ्री, फाइव टू ज़ा टेन, आ रहा है इस तरीके से। तो दस और ये कितना हो गया सात और ये उन्नीस। ठीक है, दस और ये कितना हो गया चार और तीन सात और दो उन्नीस हो गए। तो उन्नीस का नौ हम यहाँ लिखेंगे, एक आपका चले जाएगा ऊपर। चलिए ये कैरी में चला गया, चार स्टेप मेरे हो गए। अब फिर से उल्टा चलना शुरू कर दो। अब लो इधर वाले तीन डिजिट क्रॉस मल्टीप्लाई में, फिर दो डिजिट, फिर एक डिजिट। ठीक है, ये तीन, फिर ये दो और फिर ये दोनों साथ में, इस तरीके से। आप समझ पा रहे होंगे मैं किस तरीके से यहाँ पे करने के लिए कह रही हूँ, बिल्कुल उल्टा करना है इसका।
चलिए कर देते हैं, यहाँ पर वन है, यहाँ पर फाइव है। इस कोने वाले का इस कोने वाले में, इस कोने वाले का इस कोने वाले में और इन दोनों का साथ में। तो कर देते हैं थ्री टू ज़ा सिक्स, फाइव वन ज़ा फाइव, टू वन ज़ा टू, इस तरीके से आ जाएगा आपका। तो छः और पाँच ग्यारह, दो और तीन यानी कि चौदह। तो चौदह का हम चार यहाँ पर लिखेंगे, एक आपका कैरी में ही रह जाएगा। कोने वाले को कर देते हैं टू टू ज़ा फोर, वन इंटू वन वन, चार दो छः, तो छः को हम यहाँ पर लिख लेते हैं। कहाँ तक हो गया हमारा स्टेप नंबर सिक्स तक हो गया। अब कौन सा रह गया स्टेप नंबर ये सेवन, तो सेवन में कोने वालों को कर दो तो one into two is two, हो गया आपका आंसर। अब इतना टाइम तो लगता है आपको बताने में, समझाने में कि कैसे कैसे कर रहे हैं। अगर मेरे दिमाग में यहाँ पर पूरा पैटर्न बना हुआ है तो मेरे को इतना टाइम नहीं लगेगा इनको प्लस करने में और मल्टीप्लिकेशन करने में। आप कैलकुलेटर से करके देख सकते हैं, बिल्कुल एग्जैक्ट इतना ही आंसर आएगा। किसी और Digits के ऊपर भी आप अप्लाई करके देख सकते हैं, ये मेथड आपका काम में आ जाएगा। तो इक्कीस सौ चौवन को आप बारह सौ तीस में गुणा करोगे तो आपके पास में आ जाएगा इतना। तो ये आपका आंसर हो जाता है। इस तरीके से आप जो है चार डिजिट के अंकों को गुणा कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप पूरे स्टेप्स जो हैं ध्यान से पूरे देख सकते हैं। ये आपकी गिनती के कुछ स्टेप्स हैं, इनको आप अप्लाई करके ट्रिक को यूज कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको ये ट्रिक नहीं पसंद आती है तो आप नॉर्मल मेथड को ऑब्वियसली यूज कर सकते हैं। बट अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो, ये ट्रिक आपको पसंद आई हो, तो इस वीडियो को जरूर से आप लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को शेयर कर दें और ऐसी ही और अच्छी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।